वीडियो में आपको बहुत मज़ा आने वाला है। जैसा कि मैंने आप सभी से वादा किया था कि नौ बजे हर रोज़ सुबह मैं आपको एक जीडी की टॉपिक दूंगा। अब बच-, बच्चे बोल भी रहे थे कि सर आपने नहीं दिया, तो दो तीन दिन से मैं नहीं दे रहा था क्योंकि, अ, कोविड नाइन्टीन की वजह से डिस्टर्बेंस हो रही थी। हमारे ज़िले में बहुत ज़्यादा केसेज आ गई थी, तो उसके चलते डिस्टर्बेंस होती है और सारी काम गवर्नमेंट की नहीं होती है। कुछ हम लोग एज आ आम नागरिक कुछ ना कुछ अपने गांव में, जैसे क्वारंटाइन सेंटर है वहाँ पे जाके कुछ कर सकते हैं या फिर अदर जगह कर सकते हैं, तो उससे कुछ डिस्टर्बेंस होती थी, ठीक है। तो उसके लिए सॉरी, बट अब आपको, अ, आप बोलिएगा एक बार, आप कमेंट करके बता दीजिएगा कि मैं आपको एक ही दिन में पाँच छः वीडियो दे दूं तो वो भी मैं दे दूंगा, ताकि आपकी पूरी हो जाए। मैंने आपको जितने दिन की टाइम दिया है उतने दिन में मैं पूरी कर दूंगा। आपकी फेज़ टू के लिए आप निश्चिंत रहें। और, अ, दो चार वीडियो बनेंगे एस आर टी के लिए, एक एक घंटा की वीडियो बना दूंगा एस आर टी के लिए, उसमें कुछ करना नहीं है, बस आपको क्वेश्चंस देखने हैं, ठीक है। बाकी कि मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों, अ, जीडी कराऊंगा आपको, क्योंकि आपको समझ आ सके। मैं ये मान के चलता हूँ कि मैं हिंदी मीडियम बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को नहीं पढ़ा रहा हूँ। देखिए, अ, Swachh Bharat Abhiyan, इसमें जितने भी मैंने थोड़ी सी ज़्यादा ही वर्ड लिया, आपको इतना वर्ड बोलने नहीं देते हैं, वो दो चार लाइन बोलने देते हैं, ये आप श्योर रहो, ठीक है। ठीक है, Swachh Bharat Abhiyan is a campaign by the government of India to clean the state, state roads and railway station of India city and town. देखिए मैंने आसान आसान वर्ड रखे हैं, आप सभी को पता है कि Swachh Bharat Abhiyan जो है ये कैंपेन चलाया गया है, किन के द्वारा है? इतना तक तो आप ऐसे बोल लेंगे, रटना नहीं है आपको। Swachh Bharat Abhiyan is a campaign किन के द्वारा चलाया गया है? By the government of India, by the government of India, ठीक है। किस लिए चलाया गया है? टू क्लीन, यानी कि टू क्लीन किस लिए चलाया गया? To clean the states roads and railway station infrastructure भी आप जो भी ऐड करना चाहते हैं आप ऐड कर सकते हैं। रेलवे स्टेशन कहाँ कहाँ की, इंडियाज़ की, इंडिया के सिटी और टाउन्स, मतलब शहर और कस्बे दोनों जगह की। मैं इसकी हिंदी भी, अ, नीचे दे दूंगा, नीचे हिंदी है आपकी, आप एक बार पढ़ लेना, ठीक है। इंडियाज सिटीज एंड टाउन, तो ये लाइन क्लियर होगी आपकी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Swachh Bharat Abhiyan is a movement, इसका मतलब क्या होता है? मूवमेंट का मतलब होता है आंदोलन, ठीक है। Swachh Bharat Abhiyan एक, अ, जो movement started by honourable PM, uh, Narendra Modi, ठीक है। ये जो आंदोलन है Swachh Bharat Abhiyan, ये किनके द्वारा स्टार्ट किया गया था? Honourable PM Narendra Modi on दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह। तो ये कुछ जीके की क्वेश्चन होती है ना, वो आप बताओगे ना तो ज़्यादा उन पे इम्प्रेस, इम्प्रेशन बनती है, जैसे जमती है। लाइक आपको दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह मालूम है तो उन पे ये बनती है या फिर उन पे इम्प्रेशन जमती है कि हाँ इसको, अ, जीके की नॉलेज है, ठीक है। तो Swachh Bharat Abhiyan is a movement started by, uh, honourable PM Narendra Modi. Uh, किस डेट को स्टार्ट किए थे? ऑन दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह। ये लाइन भी क्लियर है। उसके बाद सॉरी, ऑन द डे, यहाँ पे on the on the day of, sorry यार, on the day of Gandhi Jayanti, अच्छा on two October 2014 on the day of Gandhi Jayanti, उस दिन गांधी जयंती के दिन यानी कि दो अक्टूबर को ये स्टार्ट किया गया था। ये एक ही लाइन है, ठीक है। उसके बाद आप थर्ड लाइन यहाँ पे आते हैं, it was started to complete the dream of Gandhi ji. ये किस लिए स्टार्ट किया गया था? गांधी जी के ड्रीम के लिए ये स्टार्ट किया गया था। It was completed, it was started to complete the dream of Gandhi ji of Swachh Bharat. Gandhi ji के जो ड्रीम थी स्वच्छ भारत, उसके लिए स्टार्ट किया गया था। And this was a very valuable movement, यानी कि बहुत मूल्यवान आंदोलन ये साबित हुआ था टू लीड our nation. किस लिए साबित हुआ था? हमारे नेशन के विकास के लिए बहुत मूल्यवान ये जो आंदोलन था वो साबित हुआ था। इसका मतलब ये है, तो एक साथ आप बोल सकते हैं it was started to complete the dream of Gandhi ji of Swachh Bharat. Gandhi ji का जो ड्रीम था उनके लिए किया गया था। And this was a very valuable movement to lead our nation to arts development, ठीक है। फोर्थ लाइन आप चलते हैं। फोर्थ लाइन में आपको क्या दिया हुआ है, it's aim to keep the country clean. इसका एम क्या था? अब हम आ, सारी चीज़ों को बात कर चुके हैं, किस लिए स्टार्ट किया गया था, कब स्टार्ट किया गया था और किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था। अब इसकी एम के बारे में बात कर लेते हैं कि it's aim to keep the country clean, country को क्लीन करने के लिए किया गया था। फ्री फ्रॉम ओपन डिफेक्शन, इसका मतलब होता है शौच, शौच मुक्त से फ्री होना, ठीक है। प्रॉपर गार्बेज, जो कूड़ा कचरा आपका होता है उनसे, and much more, and much more मतलब और बहुत कुछ। तो चौथी लाइन भी आपकी, देखिए मैंने कितनी इजी इजी वर्ड रखे हैं और यही सब वर्ड से मैं भी पास हुआ था। इनसे अब बहुत नॉर्मल वर्ड से बच्चे डिस डेट से पास होते हैं, ये तो आपके लिए बहुत ज़्यादा वर्ड है इस Airforce के लिए। तो it's aim to keep the country clean, free from open defecation, proper garbage and much more, ठीक है। अब बाकी के आप लास्ट में आ, किसी भी चीज़ को आपको बोलना है कि हाँ ये सक्सेसफुल हुई या नहीं हुई, आ, किस लिए हुई, तो देखिए मैंने यहाँ पे बना रखा है आपको जो फोर पॉइंट आपकी है कि एंड विथ रिसेंट रिपोर्ट, जो आपकी रिसेंट रिपोर्ट है हमारी, ठीक है, नेशनल की रिपोर्ट या फिर as well as international organisation, या फिर आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट उठा लो या फिर नेशनल रिपोर्ट उठा लो, ठीक है। And with recent reports from national as well international organisation the Swachh Bharat Abhiyan could be said to be successful. सबने कहा है कि Swachh Bharat Abhiyan सक्सेसफुल हुई है। हम अपने मन से नहीं करें क्योंकि आप अपने मन से नहीं बोल सकते किसी चीज़ को, इसलिए मैंने यहाँ पे रखा है कि recent report from national as well as international organisation ये आपकी होगी। उसके बाद आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं कि Swachh Bharat Abhiyan के जो अभियान है भारत के शहरों और कस्बों की सड़कों रेलवे स्टेशन को साफ करने के लिए भारत सरकार Swachh Bharat Abhiyan 2 अक्टूबर 2014 को गांधी जयंती के दिन माननीय नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू किया गया एक आंदोलन है। यह स्वच्छ भारत गांधी जी के सपनों को पूरा करने के लिए शुरू किया गया था और यह हमारे राष्ट्र को विकास की ओर ले जाने के लिए एक बहुत ही मूल्यवान आंदोलन था। इसका उद्देश्य देश को स्वच्छ रखना, खुले में शौच से मुक्त, उचित कचरा और बहुत कुछ है। और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन की हालिया रिपोर्ट के अनुसार Swachh Bharat Abhiyan को सफल कहा जा सकता है। इनके रिपोर्ट के अनुसार सफल कहा जाता जा सकता है। मैंने अपने रिपोर्ट के अनुसार सफल नहीं कहा। एक बार और पढ़ लेते हैं, आप भी मेरे साथ पढ़िए। Swachh Bharat Abhiyan is a campaign by the government of India. यहाँ तक जहाँ जहाँ मैं स्टॉप कर रहा हूँ आपको भी स्टॉप करना है। उसके बाद फिर to clean the states, roads and railway station of India cities and town. ठीक है, next Swachh Bharat Abhiyan is a movement started by honourable PM Narendra Modi on 2 October 2014 on the day of Gandhi Jayanti. It was started to complete the dream of Gandhi ji of Swachh Bharat and this was a very valuable moment to lead our nation towards development. Its aim to keep the country clean, free from open defecation, from uh, proper garbage and much more. And with a recent report from national as well as international organization, uh, the Swachh Bharat Abhiyan could be said to be successful.